हेलो, हेलो अब्रिवान, वेरी वल्कम, सो गाइस, यूजी सी नेड एक्जाम, दिसंबर दोजार थेईस के लिए, आप अपनी प्रिपरेशन कैसे करेंगे, किस तरह से आप जोगरफी और पेपर फस्ट में अच्छा स्कोर करेंगे, गाइस देखें, आज इस टॉपिक पर हम डिसकर्स करेंगे, वेरी मोस्ट इंपॉडट टापिक से गाइस देखें, आज का सेसन कंप्लीट पूरा देखेगा, गाइस देखें, कुछ मोस्ट, कुछ मॉस्ट इंपॉडट पॉइंट्स पे हमें डिसक़ करना है, देखें, आप अपनी प्रिपरेशन किस तरह से करते हैं और बहतर तरीके से कैसे किया जाए और गाइस दिखें क्या आपके पास परियाप्त समय है कि स्लेबस को कवर किया जाए और जो सबसे most important points है गाइस दिखें क्या paid course लेकर ही आप अपना exam crack कर पाएंगे इन सभी points पे discuss करेंगे गाइस तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आप अपनी preparation कैसे करते हैं कितने step में आप अपनी preparation करते हैं तो गाइस दीखें जो students पहली बार UGCNet exam देंगे या पहली बार UGCNet exam की preparation करते हैं और जिन इस्टूरेंट्स ने बहुत बार UGC Net exam का exam दे दिया है लेकिन उसके बावजूद भी उनका exam crack नहीं हुआ है तो क्या mistake करते हैं वो students सबसे पहले बात कर लेते हैं गाइस देखे जो पहली बार UGC Net exam देते हैं और जिनों ने बहुत बार UGC Net exam दिया है तो देखे गाइस जो पहली बार UGC Net exam देते हैं वो किस और जो जिनों ने बहुत बार UGC Net exam दिया है अक्सर वो students two step में अपनी preparation करते तो स्टेप में अपनी करते हैं तो स्टेप और दोनो डाइप के टूरेंट्स जिनों ने पहली बार UGC Net Exam की प्रेपरेशन करते हैं जो पहली बार UGC Net Exam देंगे और जिन श्टेवरेंट्स ने बहुत बार UGC Net Exam दे दिया है लेकिन अभी तक ट्रैक नहीं हुआ है अक्सर वो students मुझे बहुत सारे students के message आए जब मैं उनसे पूचता हूँ कि आप अपनी preparation कैसे करते हैं तो उनका यही जवाब होता है कि हम two step में अपनी तयारी करते हैं preparation करते हैं first step में क्या करते हैं slabus के according slabus के according slabus के according जितने भी units हैं उन सभी units के topics को पढ़ते हैं उन सभी topics को पढ़ते हैं topic को पढ़ते हैं लेकिन guys देखें जो पहली बार EGC net exam की preparation करते हैं उनसे slabus complete cover नहीं हो पाता है topics भी cover नहीं हो पाते हैं ठीक है और देखें अब जिनों ने बहुत बार EGC net exam दिया है और उनका exam crack नहीं हुआ है वो बच्चे क्या करते हैं syllabus के according syllabus के according सारे topics को पढ़ लेते हैं सारे topics को पढ़ लेते हैं और देखें सारे topics को पढ़ लेते हैं लेकिन उसके बावजूद भी उनका exam crack नहीं होता है ठीक है अब देखें first step है उनका परस्ट स्टैप क्या है उनका Slabas और Topics ठीक है अब देखें सेकंड स्टैप में क्या करते हैं वो बच्चे PYQ को solve करते हैं और MCQ को solve करते हैं फस्ट और सेकंड स्टैप ठीक है यह तू स्टैप में आप अपनी preparation करते हैं दोनों टाइप के students जो पहली बार UGC Net exam देते हैं और जिनों ने बहुत बात दिया है नोश्पमें करते हैं अब थो स्टेप में इसमें वेडरी मॉस्ट इंप 느ड पॉइंट है गाई गाईस देखिये तू स्टेप में हुआіль है आपको थ्री स्टेफ में अपना preparation अपनी तयारी करनी चाहिए इसमें एक और जोड़ेंगे third stage गाइस देखे इसमें क्या होगा जो third point है हमारा third stage है हमारा third step है हमारा इसको आप second point में रख लीजिए देखे PYQ आपको solve कब करना है वो मैं आपको बताऊंगा देखे very most important होता है knots knots का बहुत बड़ा योगदान होता है किसी भी exam को crack करने के लिए देखे मैं बहुत काम की बात बता रहा हूँ आपको knots का बहुत बड़ा योगदान होता है किसी भी exam को crack करने के लिए अपने खुद के knots बनाईए वो भी कैसे synopsis base अपने notes तयार कीजिए कैसे synopsis based यानि कि sorts, notes कहा जा सकता है उनको synopsis based notes तयार कर लीजिए जैसे कि किस writer ने कौन सी book दी है किस writer की कौन सी famous book है कौन से air में वो book लिखी गई थी और उस book को किसने आगे बढ़ाया किसने उसमें संसोधन किया इस तरह के जितने भी mainment points होते हैं हर topic से अपने notes बना लीजिए ठीक है अब सवाल ये होता है guys देखिए पहले इस point को cover कर लेते हैं time का देखते हैं time पे discuss करेंगे सबसे पहले discuss कर जो हम कर रहे हैं इसको कर लेते कि कितने step में किस तरह से आपको अपनी बहतर तयारी करनी है अब देखिए third step है PYQ PYQ को third step में आप PYQs लगाईए MCQs लगाईए third step में रखिए इसको सबसे पहले slabus के according सारे topic को पढ़ लीजिए notes तयार कर लीजिए PYQs और MCQs कब हमें लगाना है कब हमें solve करना है मैंने देखा है बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर हम दो मैने से तीन मैने से PYQs का PYQs solve कर रहे थे MCQs solve कर रहे थे लेकिन इसका बावजूद भी इसके बावजूद भी PYQs में हमारा अच्छा score नहीं हुआ है syllabus में जो हमारा geography है subject है उसमें भी हमारा अच्छा score नहीं हुआ है average number आये हैं तो देखे गाईस सबसे पहले काम आपने क्या करना है syllabus को cover करना है notes तयार करना है देखे जो PYQs, MCQs solve करना है third step में वो कब करना है देखे जब exam के लिए 15 से 20 दिन का समय बाकी रहे गया हो तब आपको PYQs solve करने है और गाईस देखे जब आप PYQs solve करेंगे तो साथ में आपको अपना notes भी revision करना है देखे आप सभी units के notes को revision करने के लिए आपके पास 2 या 3 गंटे का समय आप ले सकते हैं अपना notes revision करने के लिए सारे notes जितने आपने अभी तक बनाये हैं complete syllabus के notes को आप revision कर सकते हैं देखे 24 गंटे सभी के पास होते है 24 गंटे सभी के पास होते है इन 24 गंटे को आप किस तरह से use करते हैं वो आप पे depend है आप 24 में से 10 गंटा सोने पे भी लगाएंगे तब भी आपके पास 14 गंटे बसते हैं इन 14 गंटे में से यदि आप 4 गंटा अपना घर का कुछ और काम करते हैं आपके पास कितना बसता है 10 गंटा फिर भी बसता है इन 10 गंटे में आप अपनी preparation और बहतर तरीके से मलब सबसे बेस्ट तरीके से आप अपनी तयारी कर सकते हैं ठीके दो या तीन गंटे का समय लीजिए अपने नौट्स को revision कीजिए उसके बाद अपना PYQ MCQS लगाईए ठीके ये हो गया आपका कि आपने इस तरह से आप अपनी preparation करेंगे देखे मुझे बहुत सार student से मेरी बात हुई है बहुत सार student के message आते हैं और जब वो बताते हैं कि किस तरह से आप अपनी तयारी करते हैं कहां कमी रही तो मैं उनको बताता हूँ कि इस तरह से अपनी preparation कीजिए मेरा खुद का अनुभवी है खुद का experience भी है यही बात मैं आपको बता रहा हूँ अपना नौट्स जरूर जरूर तयार कीजिए अब देखे गाईस सबसे important है कुछ बच्चे कहते हैं कि सर paid course लेकर ही क्या हमारा exam crack होगा क्योंकि मुझे बहुत सारे students के message आए कि सर आपका paid course कब start होगा तो देखे गाईस paid course देखे आपके पास चार महने का समय है और चार महने के लिए paid course sufficient नहीं होता है यानि कि अगर मैं चार महने के लिए paid course start करूँ देखे मैं आपके slavus को बिल्कुल भी cover नहीं कर पाऊंगा देखे आप अपने तरब से six month का समय slavus को cover करने के लिए और देखे PYQs या MCQs practice के लिए आपके nots तयार करने के लिए आपके doubt session को आपके doubt को complete करने के लिए six month का लगबक समय चाहिए तब ही जाकर आपका exam crack हो पाईगा यदि आप कोई भी paid course लेते हैं लेकिन मुझे जो बहुत सारे students के message आये कि सर हमने paid course लिया था इसके बावजूद भी हमारा exam crack नहीं हुआ है तो देखे गाइस paid course उन students के लिए होता है सबसे पहली बात आप self study से अपना exam crack कर सकते हैं वो कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा सबसे पहले बात कर लेते हैं जब हम UGC net exam की preparation करते हैं देखे जब हम UGC net exam की preparation करते हैं हम देखे फिरी की तरफ भागते हैं यानि की three classes की तरफ भागते हैं देखते हैं किस तरह की classes हैं जब हम लेते हैं हमको हमको समझ आने लगता है तो देखे जो चीज़े हमको अच्छे सा समझ आती है बारवार उन चीज़ों का revision करते हैं हम बोर हो जाते हैं हम नए की तरह भागते हैं अक्सर ये चीज़े होती है हर students के साथ होती है लेकिन गाइस देखे डाउयक के सेल्फष्टडि से ही आप अपना legally कर सकते हैं ये मेरा मानना है So paid course उन इस्ट्टरेंटेंट के लिए होता है यहico को सब कुछ बन बनाया हुआ पक पकाया हुआ चाहितु है कि कि अब गय सा देखे जिनको खाना पक पकाया हुआ जिनको आदत हो जाती है, खाना पकपकाया हुआ, जुनको मिल रहा है, उनको आदत हो जाती है, और देखें, उसके बावजूद भी, paid course लेने के बावजूद भी, उनका exam crack नहीं हो पा रहा है, कही न कहीं उनी students की कमी है, कहीं न कहीं खुद की कमी है, खुद की गलती को मानिए, समय को दीजिए, देखें, self-study से आप अपना exam कैसे crack करेंगे, वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन paid course के लिए, देखें, जो बच्चे paid course के पीछे भागते रहते हैं, देखें, उनके लिए मैं यही कहना चाता हूँ, जो बच्चे खुद अपनी self-study से करना चाते हैं, उनको भी लगता है कि यार paid course लेना ही चाहिए, देखें गाईज, सबजी कैसे करती है, जो खुद self-study करते हैं, उनको मालूम है कि हमें तयारी कैसे करनी है, कैसे हमें syllabus को download करना है, कैसे हमें question paper को देखना है, कैसे हमें syllabus के जो units हैं, सबी topics को पढ़ना है, और उसके बाद, उसके बाद देखें, अपने notes भी तयार करना है, उसके बाद हमें revision करना है, उसके बाद हमें P.I.Q. solve करना है, तो definitely, जब आप exam में जाएंगे, तो आप बहुत अच्छा score करेंगे, ठीक है, बहुत अच्छा score करेंगे आप exam में, मेरी बात को मानिए, अब देखें, बच्चे क्या करते हैं, paid course को ले लेते हैं, और paid course के भरोसे ही बैठे रहते हैं, अपने खुद के notes, revision नहीं करते, और syllabus को भी cover नहीं करते, उसके बाद क्या होता है, जब exam करीब आता है, तो pyq, mcq, उसको solve करते हैं, previous year, question paper को लगाते हैं, और उसके बाद exam में कैसा score करते हैं, वो आपको अच्छे से मालूम है, उसमें मुझे कहने की जरूरत नहीं है, इसलिए गाईज देखे, self study से आप अपना exam crack कीजिए, जब देखे, जब YouTube नहीं था, जब online platform नहीं था, तब भी देखे, बहुत सारे लोगों ने exam crack किया है, self study से, ठीक है, self study से exam crack किया है, जब paid course नहीं होता था, तब भी बहुत सारे बच्चों ने self study से exam crack किया है, तो मैं यही कहूँगा, self study से कीजिए, इस से आपको मालूम होगा, आपके basic concept clear होंगे, सबसे पहली बात, है ना, अब guys देखे, smart तरीके से आप अपना, अपनी preparation कैसे करेंगे, आप अपना तयारी कैसे करेंगे, एक smart तरीके से, इस सारी आपको बता देता हूँ, guys देखे, इस तरह से कोई भी आपको नहीं बताएगा, smart तरीके से आप अपनी preparation कैसे करेंगे, इस पर मैं discuss करूँगा, guys सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आपके पास समय कितना है, आपके पास समय कितना है, इस टॉपिक पर सबसे पहले बात कर लेते हैं, देखे, दिसंबर में आपका exam है, दिसंबर में, अभी जुलाई खत्म होने को, जुलाई को हम count नहीं करेंगे, अगस से मान कर चलते हैं, अगस हो गया, सिप्टमबर हो गया, अक्टूबर हो गया, और हो गया, क्या नहुंबर, यानि कि नहुंबर, यानि कि हमारे पास लगबग चार मेने का समय है, 120 दिन का आपके पास समय है, देखे, इसमार तरीके से आप अपनी preparation कैसे करेंगे, 120 दिन का समय है, देखे, इसमें से 10 दिन माइनस कर लीजिए, वो क्यों मैं वो आपको बताऊंगा, यानि कि आप 110 दिन मान कर चलिए, आपके पास 110 दिन का समय है, जो बच्चे पहली बार EGC Net exam इस बार देंगे, जो preparation कर रहे हैं, यदि उनको लगता है कि हम syllabus cover नहीं कर पाएंगे, ऐसा उनको लगता है, और smart तरीके से आप अपनी preparation करना चाहते हैं, तो आपको क्या करना है, देखे, आपका जो भी paper 1 और जो भी आपका subject है, syllabus को, sorry, syllabus को download कीजिए, hard copy निकाल लीजिए, सबसे important है hard copy निकाल लीजिए, syllabus को download कीजिए, ठीक है, syllabus को download कीजिए, hard copy निकाल लीजिए, और उसके बाद गाहिज देखे, previous question paper को देख लीजिए, previous year, जो भी previous year के, जो question paper है, PYQ को देख लीजिए, कम से कम 3 year के, 3 year के previous question paper को देख लीजिए, उन question paper को अच्छे से analysis कीजिए, इसमें, देखे, ज़्यादा से ज़्यादा 3 year के question paper को paper first और subject, देखे, paper first, यह आपका slabus हो गया, paper first और subject, यानि की paper one और क्या है, paper two, paper two, देखे, दोनों को, दोनों का slabus लीजिए, दोनों को slabus लीजिए, previous, 3 year के previous question paper को निकाल लीजिए, देखे, यूटूब पे बहुत सारे session है, यहाँ पर previous year question paper के, बहुत सारे educator ने previous question paper को solve करवाया है, आप उनको देख सकते हैं, उन question को analysis कीजिए, और देखे, किस topic से सबसे ज़्यादा questions पूछे गए हैं, कि senior के किस topic से सबसे ज़्यादा questions पूछे गए हैं, यह आपको देखना है, उसके बाद guys, आपको क्या करना है, syllabus को उठाना है, उन topics को पढ़ लिजिए, उन topics के notes तयार कर लिजिए, जो बच्चे पहली बार EGC net exam देंगे, वो बच्चे क्या कर लिजिए, जो मैंने आपको बता दिया है, जो previous question paper को देख लिजिए, फिर syllabus के according, आपको previous year question paper में देखना है, कि किन topics से सबसे ज़्यादा बार question पूछा गया है, या सबसे कम बार question पूछा गया है, यह भी आपको देखना है, यह भी आपको compression करना है, और जितने भी topics हैं, जितने भी आपको topics मिलते हैं, उनको पढ़ लिजिए, इन topics को पढ़ने के लिए, आपके पास 60 दिन काफी हैं, गाइस मैं यह बात क्यों कह रहा हूँ, सारी देखे, मैं यह बात क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि 24 गंटे सब के पास होते हैं, 24 गंटे को आप कैसे यूज करेंगे, वह आप अच्छे से जानते हैं, मैंने बता दिया है, कि 10 गंटे आप सोंगे भी, 10 गंटे के आप अच्छे से नीन भी लेंगे, तो 14 गंटे हैं, 4 गंटे आप घर का काम करते हैं, तो 10 गंटे आपके बास समय हैं, पढ़ने के लिए, revision भी कर सकते हैं, previous question paper को भी solve कर सकते हैं, और आप अपनी study, अपनी बहतर preparation भी कर सकते हैं, ठीक है, बहतर preparation भी कर सकते हैं, तो गाईस देखें, यह आपका हो गया, कि आपने topics को पढ़ना है, syllabus के according और सारे topics को cover कर लेना है, उसके बाद गाईस देखें, जब भी आपका exam होगा जो भी आपके पास समय बचता है उस समय में जो आपके पास extra time बचता है उस time में देखें आप अपना क्या कर सकते हैं कुछ नई चीजों को पढ़ सकते हैं कुछ syllabus के according नई चीजों को पढ़ सकते हैं जैसे कि आज कल paper one में कुछ नई चीज़े add हो गई है ठीक है ICT में add हो गया है computer में add हो गया है यह सारी चीजों को अच्छे से पढ़ लीजिए जैसे आपका exam आएगा 15 या 20 दिन पहले आप क्या करेंगे 15 बीज दिन पहले आप क्या करेंगे अपना previous year question paper का फिर से revision कर सकते हैं फिर से solve कर सकते हैं यह आपका complete हो गया अब guys देखिए वो बच्चे देखे paid course लेना बिलकुल भी जरूरी नहीं है paid course उन बच्चों के लिए होता है जिनको पता नहीं होता है slabus कहां से download करना है कैसे cover करना है कैसे पढ़ना है कैसे अपनी तयारी करना है जिनको proper guidance चाहिए ठीक है जिनको content नहीं मिलता है लेकिन guys देखे हर topic पे slab paper one में slabus के according हर topics पे धेर सारी videos हैं धेर सारे channels हैं धेर सारे videos हैं बहुत सारे educator हैं बहुत सारे educator ने बहुत सारी classes लिये हैं पेपर first में तो मुझे नहीं लगता कि paper first आपको लेना चाहिए और geography में भी आपको लेना चाहिए geography में भी सारे subject में slabus के according topic wise आप सर्च कीजिए आपको सारे कुछ नो कुछ videos मिल जाएंगे किसी भी educator की देखिए अपना नौट्स तयार कीजिए और देखिए उन नौट्स में उन वीडियो में एक चीज सबसे most important होता है क्या आपके syllabus के according वो नौट्स वो वीडियो जो लेक्चर आप देख रहे हैं क्या वो authentic है आपके syllabus के अकॉर्डिंग है यह आपको खुद से देखना है खुद से चक करना है अब मैंने कहा था ना दस दिन आप अलग से ले लिजिये दस दिन का समय आप 120 दिन में से दस दिन आप अलग से ले लिजिए इन दस दिन में आप देखिए जहेर सारे YouTube पे बहुत सारे चैनल हैं बहुत सारी वीडियो हैं बहुत सारे एजुकेटर हैं उनसर्ग कीजिए देखिए उनको उनके session देखिये फिरी में कहीं कुछ भी मिल रहा हो आपको लेना चाहिए ये मेरा मानना है लेना चाहिए आपको आपको देखना है कौन सबसे best teacher है? सौरी, best content है, कौन सबसे authentic best content है, content है, सौरी, मेरे words इधर उधर हो रहे हैं, देखे, teacher को मत देखिए, content को देखिए, देखे, teacher से आपको क्या मतलब, आपको content से मतलब है ना, कि आपके syllabus के according आपको मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, सबसे बड़ा तो यही होता कि आपको syllabus के according, आप content को follow कीजिए, अपने syllabus को follow कीजिए, किसी भी वीडियो को follow कर लीजिए, किसी भी educator को, देखे, मैं यह नहीं कहता है कि आप educator को follow कीजिए, मैं कभी यह नहीं कहता हूँ कि मुझे follow कीजिए, मैं यह कहता हूँ कि मेरा content follow कीजिए, मेरी videos को follow कीजिए, इसी तरह से आपको जहाँ कहीं भी आपको मिलता है, आफ follow कीजिए और उन video's को देखिए, आपके syllabus के according, जो आपको topics हैं, जो आपके units हैं, जो topics हैं, उनके according आपको authentic content, authentic content आपको मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है. Best content आपको मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है. ठीक है इससे आप अपने नौट्स भी तयार कीजिए साथ में देखे सबसे important है नौट्स तयार करना मैंने कहा है ना कि आपको अपना नौट्स तयार करना है ठीक है अब देखे गाईस जो बच्चे फिरी में आप कहां कहां से study कर सकते हैं मेरे end से मेरे end से आप अपना study कहां से कर सकते हैं 3 of cost आप कहां से करेंगे इस topic पर मैं आपको complete कर लेता हूँ इस point को आपका complete कर लेता हूँ guys देखें आपको क्या करना है सबसे पहले देखें this is study this is study YouTube channel को search करना है और playlist में जाना है देखें जब आप this is study search करेंगे और YouTube channel को open करेंगे तो देखें इस तरह का homepage आएगा इस तरह का homepage आएगा उसके बाद आपको playlist में जाना है देखें playlist में जाने के बाद आपको इस तरह का playlist दिख जाएगा guys देखें geography के लिए my geography series हमारी start हो गई है प्रापर तरीकी से series चल रही है और देखें paper 1 के लिए my paper 1 series हमारी चल रही है my paper 1 series my geography series में syllabus के according देखें syllabus के according जो भी most important topics होते हैं जहां से हमेशा questions पूछे गए हैं 3 year में सबसे जादा 3 year के previous question paper में सबसे जादा questions पूछे गए हैं पूछे गए हैं उन topics को हम यहां पर discuss करते हैं UGC net, GRF geography में देखे geographical thought हमारा complete हो गया है इन सारी classes को आप देख सकते हैं आपको with pdf भी आपको मिल जाएगा pdf काम पर मिलेगा आपको मैं आपको last में बताऊंगा pdf भी आपको यहां पर provide कर लिया जाएगा तो geographical thought हमारा complete हो गया है slabus भी यहां पर दिया गया है सारा complete slabus यहां पर provide कर लिया गया है एक बार नहीं तीन-तीन बार slabus को geography का slabus यहां पर दिया गया है बहुत अच्छे से explain किया गया है तो आप देखें इन slabus को आप अच्छे से देख सकते हैं cover कर सकते हैं पीड़ भी आपको provide किया गया है कहां पर किया है वो मैं आपको last में बताऊंगा सारे notes आपको provide किया गया है guys देखे देखे UGCNet, GRF, Geography का हम देखे complete classes यहां पर चल रही है और देखे paper 1 के लिए guys देखे यहां पर हमारी 23 class हो गई है 3 unit हमने complete कर लिया है teaching aptitude, research aptitude और communication 3 हमने 3 unit complete कर लिया है अब हम ICT start कर रहे हैं बहुत जल्दी देखे इस playlist को आप देख लिजिए complete देख लिजिए PDF आपको कहां मिलेगी वो मैं last में बताऊंगा और यहां पर भी हमारी classes हुई है पेपर 1 की यहां पर भी कुछ classes हमारी हुई है अब देखे जो बच्चे PhD में admission लेना चाहते हैं PhD में admission लेने के लिए interested है उन बच्चों के लिए यहां पर update देदिया जाता है और देखे previous question paper PhD entrance के जो previous question paper है वो यहां पर solve किये गए हैं बहुत सारे previous question paper को solve किये गए हैं और आगे भी किये जाएंगे तो आप इस playlist को देख सकते हैं यहां पर पेपर 1 का syllabus discuss किया गया है PhD admission से related यहां पर notification provide क्या लिया जाता है और UGC net exam से related यहां पर notification update यहां पर देदिया जाता है अब guys देखें सारा PDF आपको कहां मिलेगा जितनी भी हमारी अभी तक classes हुई है और आगे भी होगी उन सभी का PDF आपको कहां मिलेगा playlist में sorry playlist नहीं उन सभी का PDF आपको मिलेगा telegram पे sorry देखे telegram पर आपको provide कर लिया जाएगा अब देखे telegram channel को आप कहां से join करेंगे description पर जाना है telegram का link दिया हुआ है या फिर आप क्या कर सकते हैं telegram पर search कीजे this is a study और जितना भी content जितना भी जितना भी अभी तक हमारी complete classes हुई है सभी की PDF आपको telegram पर provide कर लिया गया है ठीक है telegram पर provide कर लिया गया है description पर जाएए link दिया हुआ है आप वहां से telegram channel को join कर लिजे subscribe कर लिजे class का notification टेलिग्राम पर provide किया जाता है और PDF आपको telegram पर provide किया जाता है guys देखे आपको session अच्छा लगा हो तो like कीजिए share कीजिए like कीजिए share कीजिए guys लगबख सभी point हमने cover कर लिए है paid course हो गया किस तरह से आप अपनी preparation करेंगे किस तरह से आप अपनी तयारी कर रहे थे और guys देखे आपके पास समय कितना है तो आपके पास अभी परियाप्त समय है ठीक है like कीजिए share कीजिए channel को subscribe कीजिए bell icon को press जरू कीजिए